दिपिका पादकॉन का लुक देखा क्या आपने भाई दिपिका पादकॉन के इस लुक के लगातार चर्चे हो रहे हैं क्योंकि इसमें दिपिका पादकॉन बहुत प्यारी लग रही है और दिपिका पादकॉन जो है यहां पर बेबी बंप जो है वो फ्लॉंट करती नज़र और उनका तो ये मेटरनेटी यिलो गाउन है ना इतना कमाल का है कि बस मात्र बहुतर गंटे में ही नीलाम हो गया हाँ यहाँ पर दिपेका पाध कॉर्ण का जो ये गाउन है वो बहुत ही जाधा खुबसूरत मंजर आ रहा है हाली में दिपिका पादकोन जो है वो एक इवेंट में शाविल हुई थी और इस मौके पर उन्होंने ये खुबसूरत यलो गाउन जो है पहला हुआ था और उनका जो ये यलो कलर है वो आप देख सकते हैं कितना जादा फब रहा है दिपिका पादकोन पर इसमें उनका बेवी बाउंप भी बहुत ही अच्छी तरह से सफसाफ नज़र आ रहा था अब देपिका पादकोन के इस गाउन को लेकर जो बात सामने आ रही है उसमें ये माना जा रहा है कि देपिका पादकोन ने अपने इस गाउन को नी लांव कर दिया है वैल जो सा किर सक और उन्होंने खुद इंस्टर्ग्राम पर शेयर करते हुए लिखा फ्रेश ऑफ दर्ग इस पर किसका हाथ है वैल हमीशा की तरह आये और इसके बाद उन्हें टैक किया था पहल को और उन्होंने जो है वह वह तरह पर इस तरह किया जब को पता हिए कि वह यह सपोर्ट करती ह आपको बता दे कि चारिटी के लिए फ्रेश पाउडर रैक पहल के हिस्से के रूप में गाउन को निलामी के लिए रखा गया था और पुरंत यह वो बिग गया अब उन्होंने इंस्टा स्टोरी पर जो है लिंक शेयर किया और इस पर गाउन के कीमत के बारे बताया देपका पादकोन का यह गाउन तो है वो करीब 34,000 में बिका है और इस गाउन के पैसो को डोनीट करने वाली है देपका पादकोन तो यह इतने में बिका है करीब उनकार यह गाउन और अब जानें कितना खास है यह गाउन बात करें उनकी जो लुक है उनके बारे में तो आप सब देख सकते हैं उन्होंने यलो मैक्सी ड्रेस में नजर आ रही है ना में अठेनएं के लिए बहुत ही फॉफेक अग रहा है बारे मिए ने लागन रहे avons और है। इसके साथ साथ यहां पर आप लिख सकते हैं कि जो देपिका है उनकी चहरे पाथ जो यह प्यारा सा स्माईल है वो तो बस पूछिये ही मत तो कुल बिलाकर देपिका पादकोर की यह मेटरनेटी ड्रेस्ट आप भी कर सकती है ट्राइब फिलाल आप सबको कैसी लग रही है देपिका पादकोर आपको में कॉमेंट केके ज़रूर दाइगा स्वीटी में बखता है